नमस्कार, आप उत्तराखंड में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ निकिता ठगुना। खबरों की शुरुआत करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात के 105वें एपिसोड को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने राजधानी देहरादून के डीएवी पीजी कॉलेज के सभागार में छात्रों एवं छात्राओं के साथ सुना। आज के एपिसोड की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में हाल ही में आयोजित हुए G20 summit के सफल आयोजन से की। प्रधानमंत्री ने मन की बात में 27 सितंबर के विश्व पर्यटन दिवस का भी जिक्र किया। साथ ही साथ पीएम मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में नैनीताल घोड़ाखाल स्थित लाइब्रेरी का जिक्र किया। मन की बात में मातृशक्ति के उत्थान का भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिक्र किया। वहीं मोदी ने मन की बात का कार्यक्रम डीएवी कॉलेज के सभागार में बीजेपी के करणपुर नगर मंडल ने आयोजित किया था। प्रधानमंत्री के मन की बात के कार्यक्रम को सुनने के बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि प्रधानमंत्री के मन की बात का ज्यादातर एपिसोड में उत्तराखंड से जुड़े पहलुओं की चर्चा कर प्रदेश के मान सम्मान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित किया है। वहीं मन की बात कार्यक्रम को सुनने के बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने लाइब्रेरी का उद्घाटन किया। साथ ही मुख्यमंत्री ने डीएवी कॉलेज परिसर में फलदार पेड़ भी लगाए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का दिल की गहराइयों से उनका धन्यवाद करना चाहता हूं देवभूमि उत्तराखंड की जनता की ओर से। उन्होंने हर अपने एपिसोड में, जितने उनके एपिसोड हुए हैं, हर एपिसोड में उत्तराखंड की मातृशक्ति के द्वारा उत्तराखंड के हमारे धार्मिक स्थल, उत्तराखंड के अंदर किए जाने वाले बहुत विशिष्ट प्रकार के कार्य, उन सभी को पर्यावरण के क्षेत्र में, अन्य क्षेत्रों में, कृषि के क्षेत्र में, उद्यान के क्षेत्र में या महिला शक्ति के क्षेत्र में मातृशक्ति के द्वारा जो भी काम किए गए हैं, उन सभी कामों को अपनी मन की बात के कार्यक्रम में सम्मिलित किया है। हमेशा उन्होंने उत्तराखंड के मान सम्मान को प्रमुखता से देश और दुनिया के अंदर ले जाने का काम किया है। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करता हूँ।
सर, निवेशक उत्तराखंड आए, उत्तराखंड में रोजगार के अवसर बढ़े, इसके लिए सर आपका दौरा आरंभ हो रहा है, उसके लिए आपको शुभकामनाएं। सर क्या
लगातार हमारा प्रयास है कि इन्वेस्टर समिट के माध्यम से उत्तराखंड के अंदर बड़े निवेशक आए और वो निवेशक जहां हमारे यहाँ निवेश करेंगे, एक हमारे लिए बड़ा अवसर है और इस अवसर का हम लोग निश्चित रूप से कोशिश करेंगे कि पूरी तरह से हमारा राज्य आगे बढ़े, ज़्यादा निवेश होगा, ज़्यादा रोजगार मिलेगा, ज़्यादा समृद्धि होगी, हर प्रकार के हमारे अवसर ज़्यादा पैदा होंगे।
ठीक है सर।
उत्तराखंड के विधानसभा सीट से कांग्रेस विधायक मदन सिंह बिष्ट का एक वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों खूब वायरल हो रहा है। बीते 16 सितंबर को रात विधायक का पारा चढ़ गया। वह अपने समर्थकों के साथ द्वाराहाट इंजीनियरिंग कॉलेज के निदेशकों के एस मेयर पर आग बबूला होते हुए उनके आवास पर धमक उठे। कांग्रेस विधायक मदन बिष्ट के वायरल वीडियो पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का भी बयान सामने आया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि ये दुर्भाग्यपूर्ण है जिस तरीके से वीडियो में विधायक नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस नेताओं के हर मसले पर बयान आते हैं, इसीलिए इस मामले पर भी कांग्रेस नेताओं का बयान देना चाहिए था।
और निश्चित रूप से दुर्भाग्यपूर्ण है और इस पर तो कांग्रेस पार्टी के सभी नेताओं से पूछा जाना चाहिए जो इस प्रकार की बातें करते हैं, अन्य चीज़ों पर उनके बयान आते हैं, इस पर भी उनका बयान और उनका विचार निश्चित रूप से लिया जाना चाहिए।
देखिए, ये मैंने भी वो वीडियो ही देखा है और मैं चाहे अफसर हूँ चाहे विधायक हूँ, हम मनुष्य हैं, तरीके से बात करनी चाहिए, तहजीब से बात करनी चाहिए। ये उत्तराखंड है, हमारा संस्कार है, हमारे एक तरीका है बोलने का। हम देवभूमि के विधायक हैं, देवभूमि से ताल्लुक़ रखते हैं, तो बहुत आवश्यक है कि हम अपना संयम रखें। नाराज़गी होती है लेकिन संयम से, तरीके से, तमीज़ से सभी को एक दूसरे से व्यवहार करना चाहिए।
देहरादून के मसूरी विधानसभा के कुठाल गांव में कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मासिक रेडियो कार्यक्रम का 105वां संस्करण को सुना। प्रधानमंत्री ने उत्तराखंड के नैनीताल की घोड़ा लाइब्रेरी का जिक्र किया। उन्होंने इस काम के लिए नैनीताल और उत्तराखंड वासियों को बधाई दी। उन्होंने स्वच्छता पखवाड़ा में देश को सहयोग करने का अनुरोध किया। उन्होंने लोकल फॉर वोकल को भी समर्थन देने का आग्रह किया। इस अवसर पर कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने कहा कि उत्तराखंड से पीएम मोदी का विशेष लगाव है। आज हमारे युवाओं ने हर क्षेत्र में नाम कमाया है। कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने पीएम मोदी का आभार प्रकट करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात कार्यक्रम लोगों को नए कार्य करने और समाज के लिए अनेक कार्य करने की प्रेरणा देता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम में अनेक प्रकार की विभिन्न जानकारियां मिलती हैं। उन्होंने सभी से पीएम मोदी के मन की कार्यक्रम को सुनने की अपील भी की।
मैं सभी देशवासियों से अपील करता हूं कि जो मोदी जी की मन की बात जो हर महीने के आखिरी सप्ताह में होती है, आज 105वीं मन की बात थी, उसको जरूर सुनना चाहिए, क्योंकि हर मन की बात में कुछ ऐसी नई चीज उनके माध्यम से हमारे सामने आती है जिसका कि हमें ज्ञान नहीं होता। जैसे कि उन्होंने आज घोड़ा लाइब्रेरी का जिक्र किया, शायद ये किसी को पता नहीं होगा। मैं भी नैनीताल होकर आया हूँ, लगातार दौरे में जाते रहता हूँ और हर कार्यक्रम में नए नए आइडियाज़, नई नई बातें हमें सीखने को मिलती हैं। इसलिए मैं सबसे विशेषकर अपने नौजवानों से ये अपील जरूर करूंगा कि मन की बात जरूर सुने और उसका फायदा लें। और जहां तक आज के कार्यक्रम की बात है, आज।
कांग्रेस पार्टी के पूर्व पीसीसी चीफ गणेश गोदियाल ने प्रेस वार्ता करते हुए सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने अंकिता भंडारी को न्याय दिलाने के लिए महिला कांग्रेस की ओर से किए गए प्रदर्शन पर पीठ थपथपाई। वहीं उन्होंने बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष की ओर से महिलाओं के सिर मुंडवाने को लेकर उठाए गए सवालों का जवाब में पलटवार करते हुए कहा कि महेंद्र भट्ट को सुषमा स्वराज के उस बयानों को भी याद करना चाहिए जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रही सोनिया गांधी के लिए कहा था कि यदि सोनिया गांधी प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगी तो वह अपना सर मुंडवा देंगी। ऐसे में सोनिया गांधी ने बड़ा दिल दिखाते हुए एक महिला की भावनाओं का आदर करते हुए प्रधानमंत्री पद की शपथ नहीं ली। उन्होंने कहा कि अंकिता भंडारी को न्याय दिलाने के लिए अभी तो कांग्रेस को दो बहनों ने ही कैश दान किए हैं, लेकिन अंकिता हत्याकांड में वीआईपी का नाम उजागर किए जाने की मांग को लेकर कांग्रेस पार्टी आगामी दिनों में बड़े पैमाने पर कैश दान करेगी। उन्होंने कहा कि यदि अंकिता को न्याय नहीं मिला तो बड़ी संख्या में कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ता व महिलाएं अपना सिर मुंडवा कर सरकार के खिलाफ विरोध दर्ज कराएंगी।
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं द्वारा जो कांग्रेस पर महिला कांग्रेस के द्वारा जो परसों प्रदर्शन किया गया था उसको राजनीति से प्रेरित होकर बताना दुर्भाग्यपूर्ण है और खास करके इसको सनातन धर्म से के साथ जोड़ देना कि सनातन धर्म का अपमान हुआ। मैंने आज की प्रेस वार्ता में, संपूर्ण प्रेस वार्ता में उन्हें आईना दिखाने का काम किया है। सनातन को उनसे हम बेहतर जानते हैं। हमारा सनातन मानवता का सनातन है, हमारा सनातन पुराणों और वेदों पर आधारित सनातन है और उनका सनातन सिर्फ राजनीतिक लालच का सनातन है। जब जब उन्हें कमजोरी महसूस होती है वो सनातन का नाम लेकर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का काम करते हैं। और मैं महेंद्र भट्ट जी को, जो उन्होंने ये सनातन का नाम लेकर अपना बचाव करने की कोशिश की है, महिला मोर्चा की अध्यक्ष जी को मैं इतना कहना चाहता हूं कि जब जब अंकिता भंडारी के प्रकरण पर आप धर्म का सहारा लेंगे, आप राजनीति करके अपनी सरकार को बचाने का सहारा लेंगे, आप आम लोगों के और कांग्रेस के लोगों के निशाने पर।
किसानों की समस्या को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने भले ही देहरादून में प्रदर्शन किया हो, लेकिन उनके इस प्रदर्शन पर धामी सरकार के कृषि मंत्री गणेश जोशी ने कटाक्ष करते हुए कहा कि आज प्रदेश का किसान बीजेपी सरकार के साथ है, क्योंकि किसानों की समस्याओं का निराकरण सिर्फ धामी सरकार और मोदी सरकार से संभव है। कृषि मंत्री ने कहा, पूर्व मुख्यमंत्री के साथ प्रदर्शन में सिर्फ गिने चुने किसान मौजूद थे।
देंगे, अगर नहीं होगा तो फिर यहाँ पर फिर किसान गरजेंगे।
ये तो लोकतंत्र है। कितने लोग उनके वास्ते, कितने किसान उनके साथ थे? गिनतियों में आप उंगलियों में आप गिनती कर सकते हैं कि किसानों को मालूम है कि उनकी मदद करेगी तो पुष्कर सिंह धामी की सरकार करेगी। पहले ही मदद हम पुष्कर सिंह धामी सरकार ने की है। किसानों को सम्मान निधि के माध्यम से आगे बढ़ाने का काम किया तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। किसान इस बात को जानता है।
नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य ने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के विदेश दौरे को लेकर एक व्यंग कसा है। नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य ने कहा कि उनके द्वारा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का स्वागत किया जाएगा जब वह विदेश दौरे से लौट कर आएंगे और पूछा जाएगा कि उनके द्वारा कितना निवेश उत्तराखंड के लिए लाया गया है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी 25 सितंबर से 28 सितंबर तक ब्रिटेन के दौरे पर हैं, जहां उनके द्वारा इन्वेस्टर समिट के लिए निवेशकों को उत्तराखंड आने का निमंत्रण दिया जाएगा।
अब आने दीजिए उनको विदेश, उनके विदेश से लौटने के बाद उनका हम स्वागत करेंगे। अगर कितना निवेश होता है, क्या क्या राज्य को सौगात मिलती है, ये जाहिर हो जाएगा आपको, हमसे पहले आपको मालूम होगा।
आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट जसपुर पहुंचे। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट व भाजपा नेता व पूर्व आयोजन आयोग के उपाध्यक्ष विनय रोहला का बीजेपी कार्यकर्ताओं ने फूल मालाएं पहनाकर जोरदार स्वागत किया। मन की बात कार्यक्रम में बीजेपी प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य खड़क सिंह चौहान, जिलाध्यक्ष डॉक्टर सुदेश चौहान, नगर अध्यक्ष राजकुमार सिंह चौहान, महामंत्री विशाल कुमार, आरपी सिंह समेत सैकड़ों बीजेपी कार्यकर्ताओं ने प्रतिभाग किया। मीडिया से रूबरू होते हुए प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि इस बार 105वां देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता को संबोधित करते हुए स्वच्छ भारत मिशन के तहत देश को साफ सुथरा रखें, जीव जंतुओं पर अपना प्यार बरसाएं, गांधी जी के सपनों को साकार बनाएं, मोदी जी के कार्यक्रम को अधिक से अधिक जनता तक पहुंचाएं।
प्रत्येक माह के अंतिम रविवार को देश के प्रधानमंत्री भाई मोदी जी द्वारा भारतवर्ष के प्रत्येक व्यक्ति से सीधा संवाद मन की बात के द्वारा होता है और हर बार का अलग अलग अनुभव होता है। मोदी जी जहाँ समाज के ऐसे लोगों को हमारे सम्मुख पेश करते हैं, हमारे सम्मुख लाते हैं जिनका कुछ ना कुछ देश के लिए योगदान रहता है। ऐसा कार्यक्रम एक अभूतपूर्व कार्यक्रम मैं इसको कहूँगा, जो कि समाज के हर व्यक्ति को प्रेरणा देता है। आज ये 105वां एपिसोड था और मैं अपना सौभाग्य समझता हूँ कि मुझे आज जसपुर के बूथ नंबर 37 में आने का अवसर मिला। मैं यहाँ के सभी कार्यकर्ताओं को बधाई देता हूँ इस विश्वास के साथ प्रत्येक बूथ पर माह के अंतिम रविवार कार्यक्रम हो और समाज के प्रत्येक व्यक्ति को इस कार्यक्रम में जोड़ा जाए। और मोदी जी द्वारा जो संदेश आज तो भारतवर्ष नहीं पूरे विश्व के अंदर जा रहा है, उस संदेश के वाहक के रूप में हम लोग भी खड़े हों, ये विश्वास के साथ आज ये कार्यक्रम हमारे पूरे प्रदेश में चलता है।
अल्मोड़ा जिले के पर्यटन नगरी रानीखेत में बीजेपी जिला सह सोशल मीडिया प्रभारी रानीखेत कैलाश उप्रेती ने प्रेस वार्ता कर गिनाई विकास कार्यों की उपलब्धि। इस दौरान उन्होंने कहा कि रानीखेत विधायक डॉक्टर प्रमोद नैनवाल के अथक प्रयास से बिल्लेख भुजाना मोटर मार्ग के सुधारीकरण डामरीकरण के लिए 4 करोड़ 20 लाख की स्वीकृति दी है। इससे बिल्लेख, मुसोली, बुहेड़ा, चापड़ सहित कई गांवों के ग्रामीणों को सहूलियत होगी। बिल्लेख पेयजल योजना के अंतर्गत घराफाट क्षेत्र कई गांवों के लोगों को पेयजल योजना का लाभ मिल रहा है। रानीखेत विधानसभा क्षेत्र की जनता को कई बड़ी योजनाओं की सौगात दी जाएगी। रानीखेत विधायक डॉक्टर प्रमोद नैनवाल के अथक प्रयास से हर क्षेत्र में स्वास्थ्य, पशुओं सहित अन्य शिविर आयोजित किए गए हैं, जिससे कि क्षेत्र के लोगों की समस्या का समाधान किया जाए। स्वास्थ्य, शिक्षा, पेयजल सहित कई योजनाओं का लाभ स्थानीय ग्रामीणों को मिल रहा है। हर क्षेत्र गांवों का भ्रमण कर क्षेत्र की जन समस्याएं निवारण करना उनकी प्राथमिकता है।
आज हमारे विधायक जी ने हर जगह देखिए आप ये रोड ठीक करवा दिए हैं। स्कूलों में देखिए शौचालय हो गया और बाकी हमारे RTO Tarikhet का हो गया था। उसके बाद हमारे विधायक जी आज एक मेन बात तो यह है, हर जगह जो हर गांव में पहुंचते हैं, एक छोटे से कार्यक्रम में हो तो गांव में जाते हैं। पहले हम देखा आज तक 4-5 साल हो गए हमने कोई विधायक की शक्ल अपने क्षेत्र में देखी नहीं थी। आज जब से हमारे रानीखेत के डॉक्टर प्रमोद नैनवाल जी बने हैं, हर हफ्ते में महीने में हर गांव में भ्रमण कर रहे हैं। सबसे बहुत बड़ी बात तो यह है जो हमें एक ऐसा विधायक मिला है, हर हमारे क्षेत्र में गांव में जो आ रहे हैं प्रतिदिन कार्य करते हैं। ये हो गया। उसके बाद हम अपने विधायक जी को इसलिए भी तो धन्यवाद देंगे, हर गांव में आज उन्होंने कैंप लगा रखे हैं। शिक्षा के क्षेत्र में देखिए आप तो बहुत से कार्य हुए हैं। परसों तो विधायक जी ने एक बहुत बड़ी हमारी ये डामरीकरण बिल्ले 4 करोड़।
मंगलोर कोतवाली क्षेत्र के लिबरहेड़ी ग्राम में करीब 2 माह पूर्व हुए झगड़े में इंसाफ न मिलने पर उत्तराखंड पुलिस के जवान की पत्नी ने पत्रकार वार्ता कर मीडिया से इंसाफ दिलाने की गुहार लगाई है। इस दौरान पीड़िता महिला ने बताया कि वह लिबरहेड़ी कार्यक्रम की निवासी है और उसका पति उत्तराखंड पुलिस में तैनात है। पीड़िता ने बताया कि करीब 2 महीने पूर्व जब वह घर पर अपने बच्चों के साथ थी, तब गांव के ही कुछ लोगों ने उनके घर पर आकर लाठी डंडे से लैस होकर उनके साथ मारपीट करी थी। उन्होंने बताया कि इस दौरान उनके घर पर उनके रिश्तेदार भी आए हुए थे। इन लोगों के द्वारा उनके साथ भी जमकर मारपीट की गई थी, जिसमें उनके नंदोई का सिर में भी गंभीर चोटें आई थी और घर में भी जमकर तोड़फोड़ कर काफी नुकसान किया गया था, जिसमें उनके पति ने भी छत पर भागकर अपनी जान बचाई थी। उन्होंने आरोप लगाया कि पुलिस से शिकायत के बाद भी मुकदमा दर्ज होने के बाद भी उन्हें इंसाफ नहीं मिल पाया, जिसके बाद करीब पूरे मामले की शिकायत पुलिस महानिदेशक और हरिद्वार वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक से भी की गई है, लेकिन अभी तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो पाई है। पीड़िता का कहना है कि पुलिस कार्रवाई न होने से दबंगाइयों के हौसले बुलंद हैं और पीड़िता भय की जिंदगी जीने को मजबूर है। इस मामले को लेकर पीड़िता ने उच्च अधिकारियों से अपनी व अपने बच्चों की सुरक्षा की गुहार लगाते हुए कार्रवाई की मांग की है।
मैं लिबरेड़ी गांव से हूँ, गरिमा नाम है मेरा और मेरे पति पुलिस में हैं, गौरव चौधरी। हमारे साथ झगड़ा हुआ, गांव के ही कुछ लोग थे, हर्षवर्धन राठी, आर्यवीर राठी उनका लड़का और नितिन राठी और सर सुधीर चौधरी। इन सब ने मारपीट की हमारे घर पे आके और हमारे यहाँ रिश्तेदार आए हुए थे, उनके साथ भी मारपीट की। उनका जो मेरे नंदोई आ रहे थे उनके साथ थे, उनका सिर फोड़ दिया, हमारा बहुत नुकसान करा, गाड़ी तोड़ दी, ट्रैक्टर तोड़ दिया और मेरे पति ने भाग के छत पे जाके जान बचाई, नहीं तो वे उन्हें जान से मार देते।
पुलिस को आपने तहरीर दी थी, पुलिस ने क्या मुकदमा दर्ज किया है?
जी किया।
कब का मामला है?
कितने दिन पहला मामला है?
ये 2 महीने हो गए, 23 जुलाई का है।
तो भैया क्या चाहते हो आप?
अब हम इंसाफ चाहते हैं सर। वे अब भी ये कह रहे कि हमारा तो कुछ नहीं बिगड़ा तुम पे और तुम्हें गांव से निकाल देंगे, और मेरे पति पे मुकदमा दर्ज हो गया उल्टा, और इनकी पोस्टिंग वहाँ कर दी रुद्रप्रयाग। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, अब मैं अकेले घर पर रहूँ, सास ससुर नहीं है सर। तो।
फिलहाल वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर आगे बढ़ते। लखीमपुर से देहरादून जा रही एक प्राइवेट बस अनियंत्रित होकर सीतारगंज के पास NH 74 पर ग्राम रिसैया के पास डिवाइडर पर चढ़ गई, जिससे यात्रियों से भरी बस पलट गई। बस के पलटने से लगभग 2 दर्जन से अधिक यात्री घायल हो गए। वहीं सूचना पर क्षेत्र अधिकारी सितारगंज ओम प्रकाश सिंह समेत सितारगंज पुलिस मौके पर पहुंच गई। वहीं स्थानीय लोगों की मदद से सभी घायलों को जिला अस्पताल और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सितारगंज में भर्ती कराया गया। वहीं क्षेत्र अधिकारी ओम प्रकाश सिंह ने बताया कि लखीमपुर से एक बस देहरादून की ओर जा रही थी, वहीं अनियंत्रित होकर सिसैया के पास पलट गई, जिससे 2 दर्जन से अधिक यात्री घायल हुए, जिन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कर दिया गया। साथ ही पुलिस मामले की जांच में जुट गई है और जांच के बाद ही कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
ये बस सर इधर से जा रही थी,
किधर से?
इधर से, जिसे क्या हाँ बोलते हैं सर,
पलिया से? हम्म हम्म।
और देहरादून के लिए जा रही थी। बहुत ही स्पीड में बस थी सर, बहुत ही स्पीड में। फिर जिसने स्टीयरिंग नहीं संभाल पाई और जो है ठोक दिया सर। नशे में था ये सर, नशे में। और हमारा हाथ भी फ्रैक्चर हो गया सर, और उसमें भी जो है टाँके लगे और फिर जानी।
नहीं।
गाने सर तो बज ही रहे थे उसमें, गाने बज रहे थे और सब आदमी मस्त बैठे बतवा भी रहे थे। इसमें सर होंगी लमसम 40-50 के आसपास भरी थी बस पूरी, हाँ फुल बस भरी थी सर। इसमें हमें।
देखिए, ऐसा है, लखीमपुर खीरी से बस आ रही थी, डिवाइडर से टकरा गई और पलट गई है। इस सूचना पर फौरन ही पुलिस कर्मचारी मौके पर पहुंचे और मैं भी मौके पर पहुंचा हूँ। घायलों को सभी को रेस्क्यू करके अस्पताल, डिस्ट्रिक्ट अस्पताल और प्राइवेट हॉस्पिटल में भेजा जा चुका है और उनका सामान निकाल के सुरक्षित कर दिया गया है। अभी कोई कैजुअलिटी नहीं है, छोटी मोटी हल्की चोटें हैं, जैसी भी होगा आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।
आज 9:55 पे हमारे पास आज नया गांव साइड से बस से घायल अवस्था में पेशेंटों को लाया गया था, जिसमें टोटल 17 पेशेंट हैं। उसमें कुछ फीमेल पेशेंट और कुछ मेल पेशेंट हैं, जिनमें से एक पेशेंट को अभी स्कैपुला का फ्रैक्चर होने के चक्कर से हमने आगे रेफर किया है। बाकी पेशेंटों का उपचार और एक्सरे यहीं पे किया जा रहा है। ये अभी हमारे पास जो पहुंचे हैं वो 17 पेशेंट पहुंचे हैं। हाँ, बाकी और अगर आएंगे हमारे पास तो उसकी सूचना हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे।
कितने लोग?
रेफर एक पेशेंट हुआ जिसका स्कैपुला का फ्रैक्चर था, वो ऑर्थो ओपिनियन के लिए आगे रेफर किया गया है।
उत्तराखंड पुलिस प्रदेश को नशा मुक्त बनाने के लिए जहां जी तोड़ मशक्कत में जुटी हुई है, तो वहीं इसको गिरफ्त में आए युवक अपने नशे की लत को पूरा करने के लिए अपनों के घर में ही वारदातों को अंजाम देने से भी गुरेज नहीं कर रहे हैं। ऐसा ही एक मामला काशीपुर में सामने आया है, जहां नशे की लत को पूरा करने के लिए भाई ने अपने ही भाई के घर उसकी गैर मौजूदगी में लाखों रुपए की चोरी कर डाली है, जिसका काशीपुर कोतवाली पुलिस में कुछ ही घंटों में खुलासा कर न केवल आरोपियों को दबोचने में सफलता हासिल की है, बल्कि चोरी गया माल भी बरामद कर लिया है। बता दें कि काशीपुर के राजेंद्र नगर कॉलोनी निवासी शिव वर्मा बीती 23 सितंबर को अपने निजी काम से दिल्ली गए थे, जहां से 24 सितंबर आज जब वो वापसी कर जब वो घर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि उनके घर की खिड़की की ग्रिल तोड़कर अज्ञात चोरों ने सोने चांदी के आभूषण और नकदी को चुराते हुए लगभग 5 लाख रुपए की चोरी कर ली है, जिसकी सूचना उन्होंने कोतवाली काशीपुर को लिखित तौर पर दी थी।
ये 23 सितंबर को एक सूचना मिली थी शिवा वर्मा, जो कि गन्ना मिल कॉलोनी जो राजेंद्र नगर की है, कि उनके परिवार में जब वो कहीं बाहर गए थे तो सेकंड मंजिल पे इनके घर की अलमारी और अन्य चीज़ों को तोड़ करके चोरी कर ली गई है। इस सूचना पर तत्काल चौकी प्रभारी द्वारा कार्रवाई करते हुए जब सीसीटीवी और अन्य चीज़ों को लिया गया तो उसमें एक लड़के का हुलिया आया। बाद में उसके आइडेंटिफिकेशन में अमन वर्मा उसका नाम आया, जो कि वादी जो मुकदमा है जिनके घर में चोरी हुई थी शिवा वर्मा, उन्हीं का भतीजा है। लगभग 5 लाख रुपए की स्त्री धन, जिसमें मंगलसूत्र से लेके कंगन से लेके अन्य सारी चीज़ें और 20,000 रुपये कैश इसने मौके से चोरी करी थी। अमन के साथ इसके एक दोस्त धनजी को भी गिरफ्तार किया गया। 100% रिकवरी की गई है पुलिस के द्वारा। आज इनको माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया जा रहा है। न्यायालय के समक्ष पेश किया जा रहा है। ये भी जानकारी आई है कि ये जो अमन वर्मा है और इसका जो साथी है ये धनजी, ये दोनों नशे के आदी हैं और ये अपने नशे के शौक को पूरा करने के लिए जब इसे ये लगा कि आज मेरे चाचा घर पे नहीं है और चाची भी नहीं है, तो इसने मौका दे करके उनके खिड़की को तोड़ा और तोड़ करके अंदर गया। अंदर जाने के बाद इसने चोरी को अंजाम दिया। 100% पुलिस द्वारा रिकवरी की गई है। आज इनको माननीय न्यायालय के समक्ष पेश करके इनका रिमांड लिया जाएगा।
मुनि की रेती थाना क्षेत्र अंतर्गत बिना पुलिस सत्यापन के किराएदार रखने वाले मकान मालिक के बीच उस समय हड़कंप मच गया जब पुलिस किराएदारों का सत्यापन जांच करने के लिए मकान मालिकों के दरवाजे पर पहुंच गई। पुलिस के चेकिंग में 67 किराएदार ऐसे पकड़े गए जो बिना सत्यापन के चोरी छिपे रह रहे थे। पुलिस ने सत्यापन नहीं करने के आरोप में 67 मकान मालिकों के चालान काट 6,70,000 रुपए का जुर्माना लगाया। इंस्पेक्टर रितेश शाह ने बताया कि सभी टीमों ने मिलकर 7 मकान मालिकों के खिलाफ 10-10 हजार का जुर्माना लगाया है। सभी मकान मालिकों को जल्द से जल्द अपने किराएदारों को सत्यापन करने के भी निर्देश दिए गए हैं। जल्द ही सत्यापन नहीं करने पर अग्रिम कार्रवाई करने की भी चेतावनी दी है।
पीडब्ल्यूडी और नगर निगम की लापरवाही का शिवाजी नगर के क्षेत्रवासी लापरवाही का शिकार हो रहे हैं। नगर निगम ऋषिकेश क्षेत्र अंतर्गत शिवाजी नगर और बापग्राम की सड़कें लोगों के लिए जानलेवा बनती हुई दिखाई दे रही हैं। स्थानीय लोगों की मांग के बावजूद नगर निगम और पीडब्ल्यूडी विभाग सड़कों के सुधारीकरण को लेकर गंभीर दिखाई नहीं दे रहा है। यदि विभागों ने आपसी तालमेल से क्षतिग्रस्त सड़कों का जल्द ही डामरीकरण नहीं कराया तो कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है। बता दें कि नगर निगम क्षेत्र अंतर्गत शिवाजी नगर और बापग्राम क्षेत्र में वर्ल्ड बैंक की योजना के तहत पानी की पाइपलाइन बिछाने का कार्य करीब 3 महीने पहले पूरा हो चुका है। बावजूद इसके पाइपलाइन बिछाने के समय खोदी गई सड़क को दुरुस्त करने की दिशा में कोई कार्य नहीं किया जा रहा है। भारी बारिश की वजह से सड़क की नाम और निशान भी कई जगह पर मिट चुका है, जिन पर वाहन चलना तो दूर, पैदल चलना भी दूभर हो गया है। टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रही सड़क को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि क्षेत्र की सड़क का क्या हाल है। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि इन सड़कों पर चलना लोगों की जान पर भारी पड़ सकता है। स्थानीय लोगों ने फिर से सड़कों की हालत सुधारने की मांग विभागों से की है। आप लोग उत्तराखंड में मेरे साथ इतना ही। देश की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए ANB news. नमस्कार।